नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel में। आज के इस वीडियो में हम Uttarakhand GK test series part seven को डिस्कस करेंगे। इससे पहले Uttarakhand Gk test series के छह पार्ट हम अपलोड कर चुके हैं और ये इसका सातवां पार्ट है। इस टेस्ट सीरीज में जितने भी क्वेश्चन है वो आपके सिलेबस पर आधारित हैं, जो कि आपके upcoming exam VDO VPDO PCS patwari लेखपाल सभी के लिए हेल्पफुल रहेंगे। और आज की इस वीडियो का टारगेट है 500 लाइक का। 500 लाइक कंप्लीट होते ही इसकी पीडीएफ आपको मिल जाएगी टेलीग्राम ग्रुप पे, जिसका लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन में, वहां से आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, Uttarakhand में राजीव गांधी क्रिकेट स्टेडियम कहाँ पर स्थित है? तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए, देहरादून में स्थित है राजीव गांधी क्रिकेट स्टेडियम। आइए जानते हैं इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट को। तो देखिए, अक्सर कंफ्यूजन होता है राजीव गांधी क्रिकेट स्टेडियम और इंदिरा गांधी क्रिकेट स्टेडियम में, ठीक है, कौन सा देहरादून में है? तो देखिए, राजीव का आपको रा पकड़ना है और राजधानी कहाँ पर है, जो शीतकालीन राजधानी हमारी है देहरादून, तो राजधानी में है राजीव गांधी क्रिकेट स्टेडियम, ठीक है, और इंदिरा गांधी क्रिकेट स्टेडियम है हल्द्वानी में स्थित, ठीक है। अगर बात करें राजीव गांधी क्रिकेट स्टेडियम की, तो यहाँ पर पहला इंटरनेशनल मैच अफगानिस्तान और बांग्लादेश के मध्य 2018 में खेला गया था। जून 2018 में राजीव गांधी क्रिकेट स्टेडियम में पहला इंटरनेशनल मैच खेला गया था अफगानिस्तान और बांग्लादेश के मध्य। इंदिरा गांधी क्रिकेट स्टेडियम हल्द्वानी में स्थित है। रांसी स्टेडियम ये कहाँ पर स्थित है? पौड़ी गढ़वाल में स्थित है, ठीक है, और इसका नाम रखा गया है महावीर चक्र विजेता जसवंत सिंह रावत के नाम पर। Uttarakhand राज्य खेल नीति की बात करें तो 16 जनवरी 2006 को Uttarakhand राज्य में खेल नीति की घोषणा की गई, ठीक है, और देहरादून में खेल अकादमी की स्थापना की गई 2001 में, ठीक है। अगर आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाए खेल अकादमी कहाँ पर है, तो खेल अकादमी देहरादून में स्थित है और इसकी स्थापना कब हुई थी? 2001 में। वहीं फुटबॉल अकादमी आपसे पूछा जाए तो फुटबॉल अकादमी भी कहाँ पर स्थित है? ये भी देहरादून में स्थित है, ठीक है। और फुटबॉल को 2011 में जो है Uttarakhand का राज्य खेल घोषित किया गया था। नेक्स्ट है, हेनरी रेमजे द्वारा तराई इंप्रूवमेंट फंड की स्थापना कब की गई? तो हेनरी रेमजे द्वारा तराई इंप्रूवमेंट फंड की स्थापना की गई अठारह सौ तिरासी। ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब हो जाएगा। आइए जान लेते हैं इससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट। तो देखिए, हेनरी रेमजे की बात करें तो इनका कार्यकाल रहा था Uttarakhand में कुमाऊं कमिश्नर के रूप में 1856 से लेकर अठारह सौ चौरासी तक, ठीक है। टोटल 28 वर्षों तक ये जो है कुमाऊं कमिश्नर रहे थे, ठीक है। और जो तराई भावर के विकास के लिए इन्होंने तराई इंप्रूवमेंट फंड की स्थापना की थी 1883 में। इंपॉर्टेंट डेट है, एग्जाम में आपसे पूछा जा सकता है। इसके बाद एक और इंपॉर्टेंट डेट है अठारह सौ सड़सठ, जब नैनीताल में पहली बार भूस्खलन हुआ था, तो इसके कारणों का पता लगाने के लिए इन्होंने हिल साइड सेफ्टी कमेटी का गठन किया था, ठीक है। और इसके बाद दूसरा भूस्खलन आता है 1880 में, ये महत्वपूर्ण है, ये एग्जाम में पूछा जाता है। नैनीताल में भूस्खलन कब आया था? जो भयंकर भूस्खलन था ये 1880 का था, ठीक है। इसमें जो है 180 लोग मारे गए थे। और हेनरी रैमजे ने नैनीताल को स्कूली शिक्षा के रूप में भी विकसित किया, ठीक है। जैसे कि उन्होंने अठारह सौ उनहत्तर में शेरवुड कॉलेज और अठारह सौ चौरासी में वेलेजली हाई स्कूल, 1888 में सेंट जोसेफ कॉलेज की स्थापना की, ठीक है। और जब हेनरी रैमजे कमिश्नर थे तो अठारह सौ अट्ठावन में पादरी विलियम बटलर ने नैनीताल में भारत के पहले मेथोडिस्ट चर्च की स्थापना की। मेथोडिस्ट चर्च की स्थापना कहाँ पर की गई? तो ये नैनीताल में की गई। किसने की? पादरी विलियम बटलर ने, ठीक है। और किसके शासनकाल में की? हेनरी रैमजे के शासनकाल में, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, जोहार के स्वर पुस्तक के लेखक कौन है? तो इस प्रश्न का सही जवाब है option number B Sher Singh Pangti, ठीक है। शेर सिंह पांगती की पुस्तक है जोहार के स्वर। इससे रिलेटेड कुछ पॉइंट जान लेते हैं। तो शेर सिंह पांगती ने वर्ष 2000 में पिथौरागढ़ में एक हेरिटेज म्यूजियम की स्थापना की थी, जिसका नाम है ट्राइबल हेरिटेज म्यूजियम, ठीक है। तो आपसे पूछा जाए ट्राइबल हेरिटेज म्यूजियम कहाँ पर है, तो पिथौरागढ़ के मुंशियार में स्थित है और इसकी स्थापना कब हुई थी? सन 2000 में हुई थी। किसने की थी? शेर सिंह पांगती ने, ठीक है। जोहार के स्वर में जो है शेर सिंह पांगती ने प्रमुख लोकगीत, लोक नृत्य का वर्णन किया है, जैसे छोलिया नृत्य का इन्होंने इसमें वर्णन किया है, ठीक है। छोलिया नृत्य में कितने कलाकार होते हैं? तो टोटल 22 कलाकार इसमें छोलिया नृत्य में होते हैं, ठीक है। आगे देखिए, कुमाऊनी लोक साहित्य पुस्तक के लेखक कौन है? तो त्रिलोकचंद पांडे जो है कुमाऊनी लोक साहित्य पुस्तक के लेखक है। मध्य हिमालय की भोटिया जनजाति, ये भी शेर सिंह पांगती द्वारा लिखी गई पुस्तक है, ठीक है। ये दोनों पुस्तक आपको याद रखनी है, जोहर के स्वर और मध्य हिमालय की भोटिया जनजाति शेर सिंह पांगती की पुस्तक है। बाकी जोहर वाले जो भी बुक है ना, ज्यादातर शेर सिंह पांगती ने ही लिखे हैं, ठीक है। तो इस प्रश्न का सही जवाब है option number B Sher Singh Pangti, ठीक है। और यशोधर मठपाल ने जो है कुमाऊं की चित्रकला पुस्तक लिखी थी। यशोधर मठपाल से आपको याद रखना है, कुमाऊं की चित्रकला पुस्तक किसकी है? यशोधर मठपाल की। इन्होंने ही लोक संस्कृति संग्रहालय की स्थापना की थी 1983 में। कहाँ पर की थी? खुटानी, ठीक है, खुटानी भीमताल में इन्होंने लोक संस्कृति संग्रहालय की स्थापना की थी 1983 में। नेक्स्ट है, Uttarakhand राज्य का वाद्य यंत्र ढोल है, इसे कब राज्य वाद्य यंत्र घोषित किया गया? काफी इजी क्वेश्चन है, आपको आना चाहिए इसका आंसर। तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी 2015 में। इससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन डाल लेते हैं। तो देखिए, Uttarakhand शासन द्वारा अगर बात करें राज्य प्रतीकों की, तो 2001 में इनका निर्धारण किया गया था, ठीक है। और Uttarakhand राज्य ने राज्य खेल जो है फुटबॉल कब घोषित किया? तो 2011 में घोषित किया, ठीक है। सारे पॉइंट जो मैं बता रहा हूँ आपको ये इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पर्सपेक्टिव से। Uttarakhand राज्य की राज्य तितली कौन सी है? तो ये है कॉमन पिकॉक बटरफ्लाई, ठीक है। तो कॉमन पिकॉक है और ये और इसे कब घोषित किया राज्य तितली? 2016 में किया था, ठीक है। राज्य वाद्य यंत्र है ढोल, इसको 2015 में किया था। और Uttarakhand राज्य गीत क्या है? वह है आपका Uttarakhand देवभूमि मातृभूमि सत सत वंदन अभिनंदन, ये जो है राज्य गीत है। 2016 में इसको घोषित किया था और इसके जो लिरिक्स राइटर हैं वह है हेमंत बिष्ट और इस गीत के सिंगर हैं नरेंद्र सिंह नेगी जी, ठीक है। तो इस प्रश्न से आपको इतना याद रखना है। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्न में से कौन सा कथन असत्य है? तो आपको बताना है इन कथनों में से कौन सा कथन असत्य है। तो देखिए, उत्यासु जल विद्युत परियोजना अलकनंदा नदी पर, यह सही है। नेक्स्ट देखिए, चुंगरचाल जल विद्युत परियोजना पूर्वी धौलीगंगा पर पिथौरागढ़ में है, ये भी सही है। लखवाड़ जल विद्युत परियोजना यमुना नदी पर, ये भी सही है, ठीक है। तो पाबर जल विद्युत परियोजना जो है यमुना नदी पर, ये गलत है, ये टोंस नदी पर, ठीक है, टोंस पर है पाबर।
राज्य की सबसे बड़ी परियोजना कौन सी है? तो वह है टिहरी जल विद्युत परियोजना, जो कि भागीरथी नदी पर है, ठीक है, और जिसमें टिहरी डैम बना है और यह जो है एशिया का सबसे ऊंचा डैम है, 260.5 मीटर इसकी ऊंचाई ही एग्जाम में बनता है, ठीक है। इसका टोटल प्रोडक्शन होता है 2400 मेगावाट, ठीक है। और लखवाड़ जो परियोजना है ये कालसी देहरादून में स्थित है, यमुना नदी पर, मैंने आपको बताया। इसकी टोटल कैपेसिटी है 927 मेगावाट, ठीक है। तो पाबर जो जल विद्युत परियोजना है, जो इसका आंसर है वो टोंस नदी पर आपको याद रखना है, ठीक है। और उतियासु जल विद्युत परियोजना अलकनंदा नदी पर है, एग्जाम में क्वेश्चन बन चुका है पहले, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, Uttarakhand मानव अधिकार आयोग का गठन कब हुआ? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए 19 जुलाई 2011 को। आइए जान लेते हैं इससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट को। तो देखिए, अगर बात करें Uttarakhand मानव अधिकार आयोग की, तो राष्ट्रीय मानवाधिकार अधिनियम 1993 के तहत 19 जुलाई 2011 को Uttarakhand राज्य मानव अधिकार आयोग का गठन होता है, ठीक है। अब देखिए, कहीं-कहीं बुक में आपको 2013 भी देखने को मिलेगा, लेकिन वास्तविक रूप से ये एग्जिस्टेंस में तब आया जब इसके पहले अध्यक्ष बने विजेंद्र जैन, ठीक है। 2011 में इसका गठन हो गया, लेकिन 2013 तक इसका कोई अध्यक्ष ही नहीं बना, इसलिए वास्तविक रूप से एग्जिस्टेंस में आया 2013 में, ठीक है। तो 13 मई 2013 को इसके पहले अध्यक्ष बने विजेंद्र जैन, इसलिए कई सारी बुकों में ये 13 मई 2013 भी आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। लेकिन इसका गठन हुआ था जुलाई 2011 में। वर्तमान में इसके अध्यक्ष कौन है? विजय कुमार बिष्ट। पहले कौन थे? विजेंद्र जैन। Uttarakhand राज्य सूचना आयोग का गठन कब हुआ था? तो ये हुआ था 3 अक्टूबर 2005 को, ये भी आपको याद रखना है। बढ़ते हैं आगे, नेक्स्ट क्वेश्चन है, रणजोर सिंह थापा को दानवीर कर्ण की उपमा से किसने विभूषित किया था? ठीक है, तो उपमा मतलब रणजोर सिंह थापा की दानवीर कर्ण से तुलना किसने की थी आपको बताना है। तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी, इनमें से कोई नहीं है, ठीक है। तो ये तुलना की थी मौला राम ने। मौला राम ने जो है रणजोर सिंह थापा की दानवीर कर्ण से तुलना की थी, ठीक है। और इससे रिलेटेड पॉइंट जान लेते हैं। तो देखिए, गोरखा शासन से एग्जाम में बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं और ये जो है one of the favourite topic है Uksssc का, इससे एक नए क्वेश्चन एग्जाम में बनता है। तो मौलाराम ने जो है रणजोर सिंह थापा को दानवीर कर्ण की उपमा दी थी या इससे तुलना की थी, ठीक है। कुमाऊं का पहला सूबा था जोगामल और अंतिम सूबा था बमशाह। और ये क्वेश्चन बन चुका है कि कुमाऊं का अंतिम सूबा कौन था? तो देखिए, कुमाऊं का अंतिम सूबा था बमशाह और पहला सूबा था जोगामल, ठीक है। सूबा जोगामल ने जो है पहला भूमि बंदोबस्त किया था सत्रह सौ इक्यानवे बानवे में कुमाऊं में, ठीक है। और कुमाऊं पर जो है जब अधिकार किया था गोरखाओं ने, कब किया था? 1790 में। तो उस टाइम जो है नेपाल नरेश कौन था? तो उस टाइम नेपाल नरेश था रण बहादुर शाह, ठीक है। इसके बाद सन 1800 में ये छोड़ देता है अपनी गद्दी, इसका बेटा विक्रम शाह बन जाता है और रण बहादुर शाह एक साधु बन जाता है, निर्गुणानंद अपना नाम रख लेता है, ठीक है। अगला देखिए, गोरखाओं ने ब्राह्मणों पर कुसही नामक कर लगाया था, ठीक है। तो एग्जाम में क्वेश्चन बनता है कि कुसही नामक कर किससे संबंधित है? तो गोरखाओं से संबंधित है और किस पर इन्होंने लगाया था? ब्राह्मणों पर कर लगाया था, ठीक है।
अगला प्रश्न है, रोहिला आक्रमण के समय किस पवार शासक ने चंद शासक कल्याण चंद की सहायता की थी? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी प्रदीप शाह। आइए जान लेते हैं इसके बारे में। तो देखिए, जब कुमाऊं पर रोहिला आक्रमण हुआ था, ये हुआ था आपका 1743 में, ठीक है, 43 से 45 के बीच में। तो इस समय जो है चंद शासक था कल्याण चंद चतुर्थ, ठीक है, और इसी के शासनकाल में जो है कुमाऊं पर रोहिला आक्रमण हुआ था और इसने जो है सहायता मांगी थी पवार शासक प्रदीप शाह से, ठीक है। ये प्रदीप शाह जो है इक्यावनवां शासक था पवार वंश का और प्रदीप शाह का शासनकाल था 1716 से लेकर 1772 तक, ठीक है। इसका एक सिक्का लखनऊ म्यूजियम में भी मिला है जिसमें इसका जिसमें लिखा गया है गढ़वाल का राजा और नीचे एक टाइम पीरियड दिया गया है 1716 से लेकर 1757 तक। लेकिन कई इतिहासकार ये टाइम पीरियड सही नहीं मानते हैं, वो मानते हैं कि इसका टाइम पीरियड था 1716 से लेकर 1772 तक। इसका दरबारी कवि था मेधाकर शर्मा, ये इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है। मेधाकर शर्मा जो है प्रदीप शाह का दरबारी कवि था और इसने रामायण प्रदीप संस्कृत ग्रंथ की रचना की थी, ठीक है। तो प्रदीप शाह का दरबारी कवि था मेधाकर शर्मा जिसने रामायण प्रदीप की रचना की थी। तो इस प्रश्न से आपको इतना याद रखना है। नेक्स्ट प्रश्न है, Uttarakhand में सिंचाई अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी रुड़की में, ठीक है। तो रुड़की में है सिंचाई अनुसंधान संस्थान और रुड़की में देखिए सिंचाई अनुसंधान संस्थान स्थित है। साथ ही साथ आपको याद रखना है केंद्रीय भवन अनुसंधान संस्थान, ये एग्जाम में बहुत बार पूछा जाता है, केंद्रीय भवन अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? ये भी रुड़की में स्थित है, ठीक है। और देखिए रुड़की में आईआईटी है, एकमात्र आईआईटी Uttarakhand का, ये कहाँ पर स्थित है? रुड़की में। राष्ट्रीय जल विज्ञान संस्थान, ये भी रुड़की में स्थित है, ठीक है। और आपको याद रखना है स्ट्रक्चरल इंजीनियरिंग रिसर्च सेंटर, ये भी रुड़की में स्थित है। बढ़ते हैं आगे, अगला क्वेश्चन है तुबेरा बाजू तिमली किस जनजाति से संबंधित है? तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी भोटिया जनजाति से संबंधित। तो इससे रिलेटेड पॉइंट जान लेते हैं। तो देखिए जो तुबेरा बाजू और तिमली है ये भोटिया जनजाति के प्रसिद्ध लोकगीत हैं, ये आपको पता होना चाहिए, एग्जाम में क्वेश्चन बन सकता है। ये जो है भोटिया जनजाति के प्रसिद्ध लोकगीत हैं। भोटिया जनजाति जो है 12 वर्ष में कंडाली महोत्सव मनाती है, हर 12 वर्ष के बाद, ठीक है। दामोला और तत्सत जो है भोटिया जनजाति की विवाह प्रथा है, ठीक है, ये दोनों आपको याद रखना है। विवाह अवसर पर भोटिया जनजाति के लोग जो है पौना नृत्य, ठीक है, पौना नृत्य करते हैं, ये आपको पता होना चाहिए। और देखिए जो चमोली में भोटिया जनजाति के लोग रहते हैं उनको कहते हैं मार्छा और तोलछा। वहीं जो उत्तरकाशी में रहते हैं उनको कहते हैं जाड़ भोटिया, और जो पिथौरागढ़ में रहते हैं वो होते हैं सौका और जोहारी, ठीक है। तो जाड़ भोटिया से भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं, उत्तरकाशी में कौन से भोटिया रहते हैं? तो जाड़ भोटिया उत्तरकाशी में रहते हैं। तो ये थे Uttarakhand Gk test series 7 के क्वेश्चन। I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको पसंद आया तो लाइक कीजिए। अगर ये वीडियो आपको पसंद आता है तो इसकी रीच बढ़ती है, इसमें अच्छे लाइक अच्छे व्यू आते हैं, तो हम जो है क्वेश्चन की संख्या को भी बढ़ाएंगे धीरे धीरे, ठीक है। अब जो है इसमें 10 क्वेश्चन है, अगली बार हम 15 या 20 क्वेश्चन करेंगे। तो ये है इस वीडियो का end. Thanks for watching and God bless you all.